दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel farming knowledge पर। दोस्तों आशा करते हैं अच्छी से देखभाल कर रहे होंगे, चूँकि ठंडी का दिन है, आपको प्रत्येक दिन अपने तालाब पर विजिट करना चाहिए, मछलियों का देख रेख करना चाहिए, आपको अपने तालाब में समय समय पर जाल चलवाना चाहिए, चूने का प्रयोग करना चाहिए दोस्तों, और हो सके तो लाल दवा का भी प्रयोग करना चाहिए दोस्तों, और देखते रहना चाहिए कि किसी तरह का आपके तालाब में किसी भी मछली को बीमारी तो नहीं लगा है। इन सारी चीज़ों को आपको बड़े ही आराम से, बड़े ही ध्यान से देखभाल करना पड़ेगा दोस्तों। सिर्फ भोजन देने से ही काम नहीं चल जाएगा आपका, चूँकि ठंडी का दिन है तो ऐसे भी मछलियाँ भोजन करना बंद कर दी हैं, सिर्फ आपको इस इसमें होने वाले बीमारी का पता करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, आज एक और हम नया टॉपिक आपको लेकर के आए हैं आपके समक्ष, जो जानकारी युक्त है। इसको आप देखेंगे, लाइक करेंगे अगर वीडियो पसंद आए। अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने का कष्ट करेंगे, मेरा मेरा उत्साह बढ़ाएंगे, प्रोत्साहित करेंगे मुझे दोस्तों इसी तरह का नए नए टॉपिक पर अच्छे अच्छे वीडियो पाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, समय नहीं गंवाते हुए एक बार फिर हम इस वीडियो को आरंभ करते हैं। जैसे दोस्तों, आज हम एक नया मछली के विषय में आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं। वह मछली है हमारे एरिया में दोस्तों, उसको गरई मछली बोला जाता है। हो सकता है आपके एरिया में भी गरई मछली बोला जा रहा हो, नहीं तो हो सकता है आपके एरिया में मुरेल मछली के नाम से जाना जा रहा हो, या किसी बंधु के एरिया में स्नेक हेड मछली के नाम से जाना जा रहा हो, चाहे दूसरे दोस्त हमारे सोल मछली के नाम से इस मछली को जान रहे हो। तो हम इसी गरई मछली के बारे में आज जो भी मुझे जानकारी है, जिस तरह से हम अपने तालाब में पालते हैं, गरई मछली को का पालन करते हैं, वही अपना अनुभव आपसे शेयर करने का प्रयास कर रहे हैं। तो दोस्तों, यह गरई मछली जो है मीठे जल की मछली है, इसका डिमांड बहुत ज़्यादा है और आपको रेट भी हाई मिलता है दोस्तों। हो सकता है कहीं-कहीं इसका रेट कम मिलता हो, और यह आईएमसी का बहुत अच्छा विकल्प है। बहुत सारे लोग जब खाने वाले लोग आईएमसी खा खा करके थक जाते हैं तो कुछ दूसरा मछली खाने का मन होता है उनको, तो उस पोजीशन में कस्टमर मुरेल मछली का डिमांड करते हैं। तो दोस्तों, आज हम मुरेल मछली के बारे में विस्तृत जानकारी इसी तरह से देने का प्रयास कर रहे हैं। दोस्तों, यह गरई मछली है, इसका बढ़वार भी बहुत अच्छा होता है। और हम आपको बता दें कि यह आपके तालाब के सबसे निचली तली में यानी कि मड में रहती है। यह कीचड़ में वास करती है, लेकिन ऊपर भी तालाब के ऊपरी तल में आकर के और बीच में जा कर के हर तरफ से यह अपना भोजन को ग्रहण करती है और अच्छा ग्रोथ हो जाता है। यह अगर आपको हम बात करें कि एक एकड़ में आपको कितना पालन कर सकते हैं, तो आप दस हज़ार इसका सीड स्टॉक कर सकते हैं। और दोस्तों, सीड स्टॉक करने की जहाँ तक बात है, हम आपसे कहेंगे कि सीड खरीदने में आप पैसा बर्बाद न करें। आप एक एकड़ का अगर तालाब है, आप तीन के जी मुरेल मछली अपने मार्केट से, जहां आपका मछली बाजार हो, अगर आपको जिंदा मुरेल मछली मिल जाता है तो वहां से इसको ला करके एक एकड़ के तालाब में आप मात्र तीन के जी मछली डाल दें, उससे आपका तालाब भर जाएगा। बहुत ज़्यादा यह अंडे देती है, बच्चे देती है दोस्तों।
तो इस तरह से आपको सीड खरीदने खरीदने की आवश्यकता नहीं होगी और आपके तालाब में गरई मछली की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाएगी। उस तरह से आप इसका पालन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं मुरेल मछली यानी कि गरई मछली चार तरह की होती है, तो उसी में सब इधर उधर रहता है, किस मछली का पता नहीं चलता है कि कौन सा किस टाइप का मछली है दोस्तों। तो उसमें टाइप, इसके टाइप पर आपको प्रजातियों पर विशेष ध्यान नहीं देने का बात है। आपको सिर्फ जो मार्केट में मुरेल मछली मिल जाए, गरई मछली मिल जाए, इसको आप अपने तालाब में डाल दें, बहुत अच्छा बच्चा देगी दोस्तों। आप इसका पालन हाई डेंसिटी में, जब हम जैसे ही बता रहे हैं कि दस हज़ार तक आप एक एकड़ में पाल सकते हैं, इसका मतलब है कि दस हज़ार मतलब हाई डेंसिटी हो गया। जैसे आप आईएमसी के लिए हम बताते हैं कि आप एक एकड़ के तालाब में पाँच हज़ार बीज ही स्टॉक करें, लेकिन मुरेल आप दस हज़ार तक पाल सकते हैं। यह नीचे रहती है, आपके तालाब के तली में रहती है, जो कीचड़ होता है उसी में यह वास करती है दोस्तों। इसको भोजन देने की बहुत आवश्यकता नहीं होती है। जो भी आपके तालाब में सड़ी गली चीज़ें होती है, छोटे छोटे कीट पतंग, उसके लार्वे को यह खाती है और अपना ग्रोथ बढ़ाती है। अब हम बात करें इसके बढ़वार का, बढ़वार भी बहुत अच्छा होता है। यह लगभग सात से आठ महीने में सात सौ ग्राम आठ सौ ग्राम तक की मुरेल मछली, एक मुरेल मछली हो जाती है। अब हम बात करें रेट का, तो यह चार सौ रुपये किलो के आसपास हमारे मार्केट में तो चार सौ रुपये किलो बिकती है, पता नहीं आपके मार्केट में क्या रेट है। दोस्तों हम कहना चाहेंगे कि एक बार आप इस मछली का पालन अवश्य करें। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।